अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ weight loss tips share करने वाली हूँ। अगर आप इसको एक महीने तक फॉलो कर लेते हैं तो फाइव टू सिक्स के जी ईजीली आपका रिड्यूस हो जाएगा विदाउट डाइटिंग के। ज़रूरी नहीं है कि डाइट फॉलो करेंगे तो ही आपका वज़न कम होगा। और ये वीडियो उन सब के लिए भी है जो चाह रहे हैं कि diet plan फॉलो करने के बाद हम अपनी नॉर्मल रूटीन में आएँ, अपने घर का सब कुछ खा सकें और फिर भी अपना वेट लूज़ करें या वेट मेंटेन करें जो उन्होंने लूज़ किया हुआ था ताकि वो दोबारा गेन ना हो, तो भी आप इस टिप्स को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। जिन्होंने अपना वज़न कम कर लिया है वो भी इसको फॉलो करें और जिन्होंने अपना वज़न कम करना है वो भी इसको ज़रूर फॉलो कीजिएगा। आपका वेट जो है वो कभी भी गेन नहीं होगा, वेट मेंटेन रहेगा और इजीली वेट रिड्यूस होगा अगर आप इन सारी टिप्स को फॉलो करते हैं। पहली ये टिप है पोर्शन कंट्रोल। अगर आपके खानों में पोर्शन कंट्रोल नहीं है तो वेट आपका कभी भी कम नहीं होगा। diet plan फॉलो कर लें, जो मर्जी फॉलो कर लें, डेली आप वर्क एक्सरसाइज कर लें, लेकिन पोर्शन कंट्रोल नहीं है वेट कम नहीं होगा। पोर्शन कंट्रोल का क्या मतलब है, इसको कैसे करते हैं मैं आपको बताती हूँ। अगर आप डेली इतना खाते हैं ना एक प्लेट में, तो आप उसको आहिस्ता आहिस्ता कम कर दें। देखें अचानक अगर आप कम करेंगे तो आपको वीकनेस फील होगी, मुश्किल लगेगा। तो डेली जो है जब भी आप खाना खाएं एक दो नवाले जो है वो आप पहले ही रोटी के साइड पे कर दें। अगर आप चावल खा रहे हैं तो फाइव टू सिक्स टेबल स्पून जो है वो आप पहले ही निकाल दें। जितना नॉर्मली लाइफ में आप खाना खा रहे हैं उसको आहिस्ता आहिस्ता अपनी प्लेट से कम करते जाएंगे तो आपका पोर्शन कंट्रोल रहेगा। इसके अलावा कभी भी आपने पेट भर के नहीं खाना। होता है कि हमारी फेवरेट डिश कोई बनी हुई है और हम कहते हैं बस आज ही सारा खा लो, पूरी ज़िंदगी लगता है इसके बाद हमें कुछ मिलेगा नहीं, तो ऐसी गलती भी आपने कभी भी नहीं करनी। अगर आपकी फेवरेट डिश है, कुछ भी आप खाना चाह रहे हैं तो हमेशा भूख रख के खाएं, ठीक है। यहाँ तक फुल नहीं करें कि उसके बाद आप पानी भी ना पी सकें। ब्लोटिंग एकदम से हो जाती है, पेट आपका एकदम से फूल जाता है। आप में से काफ़ी ने देखा होगा ना कि खाना हम लोग खा रहे होते हैं तो कपड़े एकदम से टाइट हो जाते हैं, वो ओवर ईटिंग की वजह से होती है। अगर आप ओवर ईटिंग कर रहे हैं तो आपका पेट कभी भी कम नहीं होगा, हर वक्त ब्लोटिंग रहेगी, गैस की प्रॉब्लम रहेगी और आपके इंच लूज़ नहीं होंगे, ठीक है। ब्लोटिंग से बचने के लिए आपने खाना जो है वो कम खाना है, ठीक है। ओवर ईटिंग नहीं करनी। जो भी आप खाना चाहें सब कुछ खाएं, हेल्दी खाएं, लेकिन पोर्शन कंट्रोल रखें। और दूसरी चीज़ कि ओवर ईटिंग नहीं करनी, ज़्यादा आपने कभी भी नहीं खाना और उससे जो है वो बहुत ज़्यादा कैलोरीज आप ले लेंगे और वेट आपका कम होना नामुमकिन हो जाएगा या फिर बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। ये दो बातें ज़रूर ध्यान में रखिएगा। इसके बाद आ जाती है तीसरी चीज़ जिसको आप लोग इग्नोर कर देते हैं, वो है आपका जो स्लीप पैटर्न है वो। रात को जल्दी सोएं, सुबह जल्दी उठें। रात को आपने कोशिश करनी है दस बजे तक सो जाएं और सुबह आप छः सात बजे डेली उठें, ठीक है। अगर आप रूटीन चेंज करेंगे तो भी आपका वेट जो है वो इजीली रिड्यूस हो जाएगा। और ये टिप उन लोगों के लिए भी है, उन गर्ल्स के लिए भी है, उन ख़वातीन के लिए भी है जिनको हार्मोनल इशू है, पीसीओएस का इशू है, थायराइड का इशू है, और वेट उनका बहुत ज़्यादा गेन होता जा रहा है, वेट कम नहीं हो रहा, वो भी इस टिप को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। उसके बाद आप रिज़ल्ट देखिएगा, फिर आपको कितने अच्छे रिज़ल्ट मिलते हैं। और इसके अलावा नेक्स्ट टिप है ख़ास तौर पे हाउस वाइफ के लिए, जिनके बच्चे स्कूल जाते हैं या बच्चे बहुत छोटे हैं, आप लोगों के लिए बहुत मुश्किल है वेट लूज़ करना। आप लोग गलती पता कहाँ करी होती हैं, आप लोग गलती करती हैं जो आप बच्चों को देती हैं ब्रेकफास्ट में या लंच में, तो वही आप लोग खा लेती हैं, अपने लिए अलग से कुछ नहीं बनाती। ठीक है, कोई बात नहीं, बनाने का टाइम नहीं है, आप हमेशा हेल्दी खाएं, ठीक है। अगर बच्चों को आप हेल्दी दे रही हैं तो आपने भी हेल्दी खाना है। Fresh vegetable, fresh fruit, green vegetable का इस्तेमाल आप ज़रूर करें और डेली एक ग्लास मिल्क का इस्तेमाल ज़रूर करें। और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, आप लोग अपने घर में खजूरें रखें। खजूरें खाने का ये फ़ायदा होता है, जिनको हेयर लॉस हो रहा है, हेयर फॉल बहुत ज़्यादा हो रहा है, वो भी नहीं होगा, वो भी रुक जाएगा, स्किन भी ग्लो करेगी। और दूसरी चीज़ कि इसमें बहुत ज़्यादा पावर होती है, आपको जो हर थकावट हो जाती है ना काम कर कर के, वो नहीं होगी, ठीक है। मेरे कहने पे आप डेली जो है वो तीन से चार खजूरें खा के देखें, सुबह मॉर्निंग में खा लें, थोड़ी सी इवनिंग में खा लें, रूटीन बना लें डेली खाने की, तो आपको वीकनेस बिल्कुल भी नहीं फील होगी और अलग से कोई विटामिन लेने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है और ये भी बात नहीं है कि गर्मियों में ये गर्म होती है, तासीर गर्म होती है, नहीं खानी चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। आप अंडे भी खा सकती हैं, आप जो है वो खजूर का इस्तेमाल भी कर सकती हैं। आप तीन से चार खजूरें जो हैं वो डेली ईजीली खा सकती हैं, कोई मसला नहीं है, ठीक है। इसके अलावा जो नेक्स्ट टिप आपको देने वाली हूँ वो है कि आपने बड़ी प्लेट की बजाय छोटी प्लेट में खाना खाना है। जब भी खाना खाना है, जो बड़ी प्लेट अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो उसकी जगह छोटी प्लेट का इस्तेमाल करें। उसके साथ सैलड का इस्तेमाल ज़रूर करें और रायता जो दही होती है उसका इस्तेमाल भी ज़रूर कीजिएगा। दिन में भी आप सैलड खा सकते हैं और रात में भी आप सैलड खा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जिनको कॉन्स्टिपेशन हो जाती है उनके लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इसके बाद जो नेक्स्ट टिप है, आप लोग इसको भी इग्नोर करते हैं लेकिन बहुत सिंपल है, इजी है, लेकिन इसके रिज़ल्ट और इसके फ़ायदे बहुत ज़्यादा हैं, वो है पानी। आपने कम नहीं पीना, पानी हर घंटे में एक गिलास ज़रूर पिएं, रूम टेम्परेचर पे पिएं। ठंडा पीना चाहते हैं तो थोड़ा सा ठंडा पिएं, बहुत यख जो ठंडा होता है वो ना पिएं, ठीक है। कोशिश करें गर्मियाँ हैं तो रूम टेम्परेचर वाला पानी ही पिएं। इससे भी आपको जो है वो बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है वेट लूज़ करने में। हाइड्रेट रहते हैं तो वेट आपका ईजी रिड्यूस होता है। अगर आप डाइट फॉलो कर रहे हैं, बड़ी एक्सरसाइज कर रहे हैं, वॉक कर रहे हैं, लेकिन पानी नहीं पी रहे, वेट आपका ऐसे रुक जाएगा, स्टक हो जाएगा। स्टक होने का भी ये रीज़न होता है, आपने पानी कम नहीं पीना, स्किन ग्लो करनी है, आप चाहते हैं हेयर फॉल ना हो, आपका इजी कोई इशू ना हो और आपका वेट कम हो जाए, तो आपने हाइड्रेट रहना है। डेली आपने आठ से दस गिलास पानी ज़रूर पीने है। इसके बाद नेक्स्ट वेट लूज टिप है, कोशिश करनी है कि पूरी ज़िंदगी के लिए, लेकिन मैं आपको कहती हूँ कि सेवन डे तक अगर आप इसको फॉलो करेंगे आपका ईजी वेट कम हो जाएगा, वेट आपका गेन नहीं होगा। वो है कि सेवन डे तक no sugar, white sugar, refined sugar बिल्कुल कट कर देनी है आपने। सेवन डे तक ये चैलेंज लेके देखें खुद से, उसके बाद देखेंगे कि आपको कितने अमेजिंग रिजल्ट मिलते हैं, ठीक है। अगर आपकी इंसुलिन हाई जा रही है वो भी कम होना स्टार्ट हो जाएगी और आपका जो वेट है वो भी इजी रिड्यूस होगा। आहिस्ता आहिस्ता करके आप अपनी ज़िंदगी से वाइट शुगर बिल्कुल कट कर दें। अगर वाइट शुगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं, वाइट शुगर ले रहे हैं, वेट आपका कम नहीं होगा। जितनी मर्जी कोशिश कर लें, अगर कम भी हो जाता है दोबारा गेन हो जाएगा। फर्स्ट चीज़ जो अपने अपनी लाइफ से निकालनी है वो वाइट शुगर। सेकंड चीज़ जो निकालनी है वो है ऑयली फूड। जो तला हुआ फ्राई फूड होता है वो आपने अवॉइड करना है। उसमें हाई कैलोरीज होती हैं, बहुत ज़्यादा कैलोरीज होती हैं। मिसाल के तौर पर अगर आप एक पेस्ट्री लेते हैं या फिर एक समोसा लेते हैं, उसमें 300 कैलोरीज होंगी। अगर आप दो से तीन रोटियां लेते हैं छोटे साइज़ में, उसमें भी 300 कैलोरीज होंगी। तो अगर आप जस्ट एक गुलाब जामुन ले लेते हैं, गुलाब जामुन, उसमें भी जो है वो 200 से 250 कैलोरीज होंगी। और अगर आप वो तीन से चार खाते हैं तो फिर देखें कि 800-900 कैलोरीज तो आपने इसी गुलाब जामुन से ले ली। तो आपने मीठा हमेशा अवॉइड करना है। कोशिश करें कि मीठा कम से कम कर दें। वाइट शुगर, वाइट शुगर से जितनी भी चीज़ें हैं वो आप अपनी लाइफ से निकाल दें, वेट आपका इस तरह नीचे आना शुरू हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट टिप है वो सबके लिए है, ख़ास तौर पे जिनका वेट 80 प्लस है, 100 प्लस है। भाई हमसे एक्सरसाइज नहीं होती, बहुत मुश्किल है, हमारा वेट बहुत ज़्यादा है, हम एक्सरसाइज नहीं कर पाते, कोई बात नहीं, आप बैठ के भी एक्सरसाइज कर सकते हैं। जो बेसिक सिंपल एक्सरसाइज होती है चेयर पे बैठ के, आप वो ज़रूर करें, लेकिन डेली करें। एक्सरसाइज अगर आप डेली नहीं कर सकते तो एक दिन छोड़ के एक दिन कर सकते हैं, यानी वीक में आप तीन से चार दफ़ा एक्सरसाइज ज़रूर करें। ये नहीं है कि वीक में एक दफ़ा की उसके बाद छोड़ दी, या तीन चार दिन करके ये सोच लिया भाई रिज़ल्ट नहीं मिल रहे तो छोड़ देते हैं। तो ये गलती भी आप लोग करते हैं जिसकी वजह से आपका वेट कम नहीं होता। एक्सरसाइज करें, टाइम लगता है हर चीज़ को। आपकी बॉडी में कितना स्टबन फैट है ये तो आपकी बॉडी ही जानती है। तो आप जितनी मेहनत करेंगे, रेगुलर रहेंगे, आपका वेट ज़रूर कम होगा, इंच लूज़ होंगे, पेट कम होगा। वॉक जो है वो आपने डेली करनी है, एक से दो घंटा। टेन थाउजेंड स्टेप अगर आप डेली कर लेते हैं ना, अगर आपको बीपी का इशू है, बीपी हाई बहुत ज़्यादा है, इंसुलिन का इशू है, यानी शुगर बहुत ज़्यादा है, और जिनको पीसीओएस का इशू है, कोई भी मसला है, अगर टेन थाउजेंड स्टेप यानी एक से दो घंटे ये बनते हैं, अगर आप वो डेली करती हैं तो वेट भी कम होगा और साथ के सारे मसले भी हल होना शुरू हो जाएंगे। आपके वेट ज़्यादा होने की वजह से ही ये सारी प्रॉब्लम्स आई हैं, ठीक है। अगर आप चल नहीं सकते तो आहिस्ता आहिस्ता वॉक करें। जिनको घुटनों का मसला है, पाँव में पेन होता है, वो भी इसी वजह से, जॉइंट पेन जिनको होता है वो भी इसी वजह से होता है कि आप लोग हिलते जुलते नहीं हैं और वेट आपका गेन होता रहता है। वो सारा प्रेशर फिर आपके जॉइंट में पड़ता है और फिर आपके जॉइंट में पेन रहता है। तो आपने हल्की फुल्की एक्सरसाइज से स्टार्ट करना है और डेली जो है वो एक से दो घंटे तक लेके जाएं। आपने जितनी भी कैलोरीज ली हुई हैं, जितनी भी बॉडी का फैट है वो जो है वो बर्न होना स्टार्ट हो जाएगा, वेट आपका ईजीली रिड्यूस होगा। इसके अलावा आपने green tea, black coffee, chia seed, basil seed, lemon water, जितने भी ये वेट लूज ड्रिंक्स हैं, ग्रीन टी खास तौर पे, इसका इस्तेमाल डेली करें। डेली एक ड्रिंक को ज़रूर लें। और अगर आप ये सोचते हैं कि चावल रोटी छोड़ के ही आप अपना wazan kam kar सकते हैं तो ऐसा नहीं है। आप चावल भी खाएं, रोटी भी खाएं, जो चीज़ें आप खाना चाहते हैं, जो घर का खाना होता है सिंपल, वो आप खा सकते हैं। बस आपने बाहर का खाना, जो बाहर का फूड होता है, जंक फूड, फास्ट फूड, ये आपने अवॉइड करना है। आप रोटी भी खाएं, चावल भी खाएं। जैसे रोटी चावल खा के मैंने अपना वेट लूज़ किया, इस तरह आप भी कर सकते हैं। लेकिन ये सारी टिप्स जो हैं फॉलो करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। रोटी चावल खा रहे हैं तो आपने वॉक ज़रूर करनी है। कम से कम आप 20 मिनट से 30 मिनट, फिर 40 मिनट, 50 मिनट, वन आवर, फिर इसके बाद डेढ़ घंटा, दो घंटे तक आप लेके जाएं, वॉक ज़रूर करें। तो बेस्ट टिप ही ये है कि सब कुछ खाएं और वॉक डेली करें। आपकी जितनी भी कैलोरीज है वो बर्न होंगी, आपका पेट कम होना स्टार्ट हो जाएगा, थाई फैट जिनका बहुत ज़्यादा है वो कम होना स्टार्ट हो जाएगा, इंच लूज़ होना स्टार्ट हो जाएंगे और वेट कम होना स्टार्ट हो जाएगा ईजीली। तो ये सारी टिप्स को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।